हेलो, नमस्कार सभी को। साथियों, जैसा कि आप थंबनेल के ऊपर देख पा रहे हैं कि आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जो बादल का जो कलर है वो सफ़ेद क्यों होता है और आसमान का जो कलर है वो नीला क्यों होता है, इसके पीछे क्या science है, क्या राज है, आज की वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं। देखिए भाई, ये हमारे पास है सन, सूर्य है, और ये हमारे पास है भाई अर्थ है। सूर्य और अर्थ के बीच में बहुत ज़्यादा रीजन वैक्यूम है भाई, और जैसे जैसे अर्थ के पास आते हैं तो एटमॉस्फेयर स्टार्ट हो जाता है। तो हम बात कर लेते हैं भाई, ये हमारे पास एटमॉस्फेयर है और ये हमारे पास वैक्यूम है। अब आसमान का कलर नीला क्यों नजर आता है और बादल का जो कलर है वो सफेद क्यों नजर आता है, बिल्कुल अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए भाई, ये सन है और सन से हमारे पास लाइट एमिट होती है, वाइट लाइट एमिट होती है। सन से वाइट लाइट एमिट होगी और आप सभी जानते हैं कि वाइट लाइट के अंदर सात कलर होते हैं भाई। विबगोर जिसको हम बोलते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, यानी कि सात कलर भाई वाइट लाइट के अंदर होते हैं। अब वाइट लाइट जो है वो पास होती है वैक्यूम के थ्रू। वैक्यूम के अंदर भी गैस के पार्टिकल ही नहीं है तो कोई स्कैटरिंग की बात नहीं होगी। जैसे ही हम अर्थ के एटमॉस्फेयर के पास आते हैं तो क्या होता है कि जो एटमॉस्फेयर के अंदर गैस के पार्टिकल होते हैं, गैस के पार्टिकल का साइज बहुत स्मॉल होता है। पहले हम बात करेंगे कि आसमान का कलर नीला क्यों नजर आता है, उसको लेकर बात करेंगे। देखिए भाई, ये हमारे पास है एटमॉस्फेयर और एटमॉस्फेयर के अंदर गैस के पार्टिकल होते हैं। ये जो सनलाइट है, जो व्हाइट लाइट है, इन गैस के पार्टिकल के ऊपर फॉल होगी भाई, और उसके बाद ये गैस के पार्टिकल लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे और फिर दोबारा से लाइट को री-रेडिएट करेंगे। पहले लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे और उसके बाद री-रेडिएट करेंगे, और इस फिनोमिना को हम बोलते हैं the scattering of the light. Scattering of light में लाइट को एब्जॉर्ब किया जाता है और फिर उसको री-रेडिएट किया जाता है, तो ये होती है स्कैटरिंग। अब यहां स्टार्ट हो जाती है भाई आपकी स्कैटरिंग एटमॉस्फेयर में। अब स्कैटरिंग में क्या होता है कि स्कैटरिंग में डिपेंड करता है कि जो आपके पास गैस का पार्टिकल है उसका साइज कैसा है। अगर उसका साइज, अगर गैस के पार्टिकल का जो साइज है वो सनलाइट की वेवलेंथ के साथ मैच करता है, यानी कि लाइट की वेवलेंथ के साथ मैच करता है, तो स्कैटरिंग होगी किसके अकॉर्डिंग, रेलफ स्कैटरिंग के अकॉर्डिंग। रेलफ नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने कहा कि अब हमें व्हाइट लाइट नजर नहीं आएगी, अब हमारे अलग-अलग कलर की जो लाइट है हमें नजर आएगी। कैसे नजर आएगी? उन्होंने बताया कि जो भी लाइट रीरेडिएट होगी, जो स्कैटर्ड लाइट होगी, वो वेवलेंथ के ऊपर डिपेंड करेगी। वेवलेंथ की पावर वन अपॉन लैम्डा की पावर फोर, यानी कि इस एक्सप्रेशन से हमें समझ में आता है कि जिसकी जितनी ज्यादा वेवलेंथ होगी वो कलर वो सबसे कम स्कैटर होगा भाई। और आप सभी जानते हैं कि सात कलर में जो रेड कलर है उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, तो सबसे जो कम जो स्कैटर कलर होगा वो रेड होगा। हमें रेड नजर नहीं आएगा भाई, कौन सा कलर नजर नहीं आएगा? रेड कलर नजर नहीं आएगा। इसके अलावा कौन सा कलर नजर आना चाहिए? वॉयलेट कलर नजर आना चाहिए भाई। इसके अलावा हमें आकाश का जो कलर है, जो रंग है, वो हमें भाई वॉयलेट नजर आना चाहिए, लेकिन वॉयलेट तो नजर नहीं आता, हमें तो नीला नजर आता है भाई। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, क्यों नहीं नजर नहीं आता? क्योंकि जो वॉयलेट और इंडिगो हैं, ये जो वॉयलेट और इंडिगो है हमारी आई के लिए सेंसिटिव नहीं है। आई हमारी जो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव कलर के लिए जो होती है वो ब्लू और ग्रीन के लिए होती है। अब ग्रीन की स्कैटरिंग थोड़ी कम होती है और ब्लू की स्कैटरिंग थोड़ी ज़्यादा होती है, तो ब्लू हमें नज़र आता है। तो आसमान नीला क्यों नज़र आता है, आपको समझ में आ गया होगा कि स्कैटरिंग की वजह से, रेल ऑफ स्कैटरिंग की वजह से आसमान हमें नीला नजर आता है। अब क्वेश्चन ये आता है, नजर कहाँ पे आएगा? नजर हमें अर्थ के ऊपर आएगा भाई। तो इसलिए हमें क्या होता है कि सनलाइट जो है पार्टिकल के ऊपर फॉल होती है, पार्टिकल से रेल ऑफ स्कैटरिंग होती है और उसी से हमें आकाश का जो कलर है वो ब्लू नजर आता है। आइए अब बात कर लेते हैं कि अब जो व्हाइट कलर ऑफ क्लाउड है, जो बादल है वो सफेद क्यों होते हैं भाई? अब वो भी तो नीले होने चाहिए इस हिसाब से, क्यों ऐसा क्यों होता है? देखिए यहां से व्हाइट लाइट जाएगी। अब बादल के अंदर क्या होता है, देखिए भाई बादल जो क्लाउड के अंदर क्या होते हैं, आपके पास ए, ए, आपके पास वाटर की ड्रॉपलेट्स होती है। बादल के अंदर वाटर की ड्रॉपलेट होती है, छोटी-छोटी बूंदें होती हैं भाई, उनका साइज इन पार्टिकल के साइज से ज़्यादा होता है, यानी कि उन बूंदों का साइज थोड़ा सा बड़ा होता है और लाइट की वेवलेंथ कम होती है। इसलिए जो बादल के अंदर जो वाटर की ड्रॉपलेट्स हैं जिनके ऊपर लाइट फॉल होती है वो रेल ऑफ स्कैटरिंग के अकॉर्डिंग काम नहीं करती भाई। वो कहती है कि रेल ऑफ स्कैटरिंग तो कहती है कि अलग-अलग कलर के लिए अलग-अलग स्कैटरिंग होगी, लेकिन जब आपके पास पार्टिकल का साइज ज़्यादा बड़ा हो जाए, क्योंकि बादल बड़े होते हैं भाई, और जब साइज आपके पास इंक्रीज हो जाए तो रेल ऑफ स्कैटरिंग नहीं होगा, सभी कलर एक जैसे स्कैटर होंगे। अब व्हाइट लाइट आई है तो भाई सात कलर यहाँ पे थे, सात कलर में टूटनी चाहिए थी अगर पार्टिकल का साइज कम होता, जैसे कि एटमॉस्फेयर में हुआ है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि सारे के सारे कलर एक जैसे स्कैटर हो रहे हैं और सारे के सारे कलर फिर से मिलके व्हाइट लाइट बना देते हैं और अर्थ के ऊपर हमें बादल का रंग है वो सफ़ेद नज़र आता है। उम्मीद है आज की वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी कि जो आसमान का जो कलर नीला है वो रेल ऑफ स्कैटरिंग की वजह से है, क्योंकि साइज गैस के पार्टिकल का साइज कम है, इसलिए रेल ऑफ स्कैटरिंग के अकॉर्डिंग अलग-अलग कलर अलग-अलग रेंज के साथ स्कैटर होते हैं। वाई क्लाउड के अंदर क्या होता है कि अलग-अलग कलर नहीं होते, सभी एक जैसे स्कैटर होते हैं और उसकी वजह से हमें व्हाइट कलर्स नजर आता है। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भाई। धन्यवाद।